जैसे हम बनाते हैं चिकन, मटन या सब्जियों की ग्रेवी, वैसे ही हम बनाते हैं मूंग दाल के पकौड़ों की ग्रेवी। इसे कहा जाता है Mangochiyan. तो Mangochiyan बनाने के लिए पहले हम मूंग की दाल के पकौड़े बना लेते हैं। तो इसके लिए डेढ़ कप मूंग की दाल को मैंने करीब चार घंटे के लिए भिगोकर अच्छी तरह से धो लिया है। इसे ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे। दो चम्मच पानी डाल लेते हैं और इसे हम दरदरा सा पीस लेंगे। एकदम फाइन पेस्ट इसका नहीं बनाएंगे, हल्का सा इसे दरदरा रखेंगे। तो ये दरदरी सी पिस कर रेडी हो गई है। अब इसे निकाल लेते हैं एक बोल में। सारा बैटर निकालने के बाद इसमें हमें डालना है एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप करके, एक चम्मच डाल लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच है हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच है कुटा हुआ धनिया, आधा चम्मच है भुना कुटा हुआ ज़ीरा, एक चम्मच है कुटी हुई सूखी लाल मिर्च या चिली फ्लेक्स आप डाल लीजिए, एक चौथाई चम्मच डालना है गरम मसाले का पाउडर, एक चौथाई चम्मच इसमें हम खाने का सोडा डाल देंगे ताकि जो मूंग के पकौड़े हैं वो फ्राई होने पर अच्छी तरह से फूल जाएं। नमक आधा चम्मच डाल देंगे। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते ऐड कर लेते हैं। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, करीब दो से तीन बड़े चम्मच, क्योंकि हमें इसे थोड़ा पतला करना है। पानी डालने के बाद अच्छी तरह से अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए पकोड़े बनाने के लिए। अब गरम तेल में मीडियम साइज़ के पकोड़े हम बना लेंगे। तो पकौड़े डालने के बाद इसे तीन से चार मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पर इसी तरह से पकने देंगे। अंदर तक ये अच्छी तरह से पक जाए, इसके बाद हम इसे पलट लेते हैं। दोनों तरफ अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है पकौड़ों में। अब इसे निकाल लेंगे। तो सारे मूंग दाल के पकोड़े हम इसी तरह से रेडी कर लेते हैं। अब ग्रेवी बनाने की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए तीन बड़े चम्मच तेल लेंगे, इसे मीडियम फ्लेम पर गरम करते हैं। एक चौथाई चम्मच गरम तेल में मेथी के दाने डालते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है ग्रेवी में। आधा चम्मच डालेंगे ज़ीरा। ज़ीरा और मेथी के दाने को करीब एक मिनट के लिए चटक जाने देते हैं गरम तेल में। फिर हमें इसमें डालना है दो मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट। अब प्याज को तेल में हमें भूनना है, इसका कलर हम चेंज नहीं करेंगे, बस इसे दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे। अब प्याज पक चुकी है, इससे तेल सेपरेट भी होने लगा है। इस टाइम पर हमें एक बड़ा चम्मच भरकर इसमें डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी प्याज के साथ हम भून लेते हैं। तो दो मिनट के लिए अदरक लहसुन का पेस्ट भी पक चुका है चलाते हुए। अब पाउडर मसालों में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच भुना कुटा हुआ ज़ीरा, एक चम्मच भरकर है धनिया का पाउडर, एक चम्मच है कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच है तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर। आधा चम्मच इसमें डालना है हल्दी का पाउडर और नमक मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच ग्रेवी के हिसाब का नमक अभी ही डाल लेंगे। थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लेंगे ताकि मसालों की भुनाई अच्छी तरह से हो जाए। फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लेते हैं और चलाते हुए मसालों की अच्छी तरह से भुनाई करना है।
मसालों से तेल सेपरेट होने लगे और इसका पानी सूखने लगे तब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। अब फिर से हमें मसालों की भुनाई करना है तेल सेपरेट होने तक। तो करीब दो से तीन मिनट के लिए ये मसाले को चलाते हुए पकाते हैं। अब फ्लेम को मैंने एकदम लो कर लिया है। इसमें दही डालते हैं आधा कप। अच्छी तरह से फेंटा हुआ ये दही है। दही को लो फ्लेम पर सारी चीज़ों के साथ मिक्स करना है। फिर मीडियम फ्लेम पर लाकर दही को भी मसालों के साथ भून लेना है। तो ग्रेवी के लिए ये मसाला बनकर रेडी हो गया है। अब आप देख सकते हैं तेल फिर से सेपरेट होने लगा है। इसका मतलब ये है कि मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। जितनी पतली अब ग्रेवी चाहिए हमें उस हिसाब से हम इसमें पानी डाल देंगे। मूंग दाल के पकौड़े हैं, ये काफ़ी ज़्यादा पानी अब्जॉर्ब कर लेते हैं, इसलिए हम इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे। तो करीब डेढ़ कप मैं पानी इसमें डाल रही हूँ। हाई फ्लेम पर ग्रेवी को हमें पकाना है। ग्रेवी रेडी हो चुकी है। अब बस इसमें डालेंगे मूंग दाल के पकौड़े और पकौड़ों को ग्रेवी में पक जाने देना है करीब 10 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। पकौड़े ग्रेवी में पकने के बाद थोड़े ज़्यादा फूल जाएंगे और काफ़ी मुलायम हो जाएंगे। अब ढक्कन हटाने के बाद हम इसमें थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाले का पाउडर करीब आधा चम्मच डाल लेते हैं। मीडियम फ्लेम पर एक बार सारी चीज़ों को मिक्स करना है। फ्लेम को बंद कर देंगे तो मंगोचिया बनकर रेडी है। मूंग दाल के पकौड़ों की ग्रेवी को आप रोटी, नान, पराठों के साथ सर्व कीजिए या फिर इसे स्टीम राइस के साथ सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार ये रेसिपी लगती है।